हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। CISF head constable ministerial चार सौ उनतीस पोस्ट परीक्षा में भाग लेने वाले सभी एस्पिरेंट्स के लिए। दोस्तों इन दिनों आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहा है कि कोविड का संक्रमण जगह जगह पर काफ़ी ज़्यादा हो जा रहा है, क्या इसकी परीक्षा अब मई मंथ में हो पाना संभव है कि नहीं। दोस्तों मैं आप सभी को बहुत ही पहले ही बताया था कि मैं हेडक्वार्टर भी जाऊंगा और आरटीआई भी आप सभी के लिए लगाऊंगा। दोस्तों आरटीआई में लगाया था, उसमें पूरा जवाब तो आया था कि मई मंथ में टेंटेटिव है, संभावित है कि इसकी परीक्षा आयोजित करा ली जाए। लेकिन इन दिनों आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहा है भर भर के कि क्या इसकी परीक्षा मई मंथ में हो पाना संभव है। इसकी वजह से दोस्तों आरटीआई का जो जवाब आया था उसको मैं प्रिंट आउट करा कर ले गया हेडक्वार्टर पर। कहाँ पर लेकर गया था दोस्तों, CISF camp Mahipalpur training centre New Delhi दोस्तों मैं लेकर गया। स्क्रीन पर जो आप लोग देख रहे हो दोस्तों, दोस्तों मैं आप सभी के लिए हमेशा ऑथेंटिक काम करता हूं। आप लोगों के रिगार्डिंग दोस्तों मैं आरटीआई का जो जवाब आया था उसको प्रिंट आउट कराया और दोस्तों हेडक्वार्टर गया। कहां पर गया, CISF camp Mahipalpur training centre New Delhi. ये आरटीआई जो लगाया था उन स्टाफ वालों को पूरा मैं दिखाया। मैंने सीधे सीधे ये बात भी वहां पर रखी कि कोविड का संक्रमण भी इन दिनों बढ़ रहा है, क्या इसकी परीक्षा हो पाना संभव है अब मई मंथ में। तो दोस्तों उन सभी के द्वारा क्या बताई गई इसके रिगार्डिंग पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आप लोग जानो। और दोस्तों साथ के साथ मैं ये भी बताऊंगा कि इसकी परीक्षा हो जाने के बाद कि इसमें टाइपिंग टेस्ट तो काफ़ी हार्ड माना जाता है, तो टाइपिंग टेस्ट में कितने स्टूडेंट पास किए जाएंगे और कब इसका टाइपिंग टेस्ट होगा, कौन से महीने में। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, शायद ही कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन हो जो आप लोगों के रिगार्डिंग ना इस वीडियो में बताई जाए। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं की हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हर एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ऑथेंटिक ही आप सभी को प्रोवाइड की जाती है। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे दोस्तों हर एक इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलता रहे। दोस्तों हेडक्वार्टर का ये दूसरा रूप आप लोग कह सकते हो, CISF camp Mahipalpur training centre New Delhi. दोस्तों जो आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हो हमारे द्वारा ली गई, तो मैंने ये हेडक्वार्टर पर गया था तभी ये लिया था पूरी इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों जो आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हो बिल्कुल आरटीआई जो हमारे द्वारा लगाई गई थी इसका फोटोकॉपी है। इसको दोस्तों मैं वहां पर सभी स्टाफ को दिखाया और पूरी बातें की और आप सभी के लिए क्या वहां से इन्फॉर्मेशन मिली है पहले आप लोग यही सुन लीजिए। उन लोगों के द्वारा ये बात पूरी अच्छी तरीके से बताई गई कि मई मंथ में आप लोगों का टेंटेटिव है कि हाँ बिल्कुल मई मंथ में ही हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट की परीक्षा आयोजित कराने के लिए टेंटेटिव डेट रखा गया है। लेकिन दोस्तों उन लोगों ने रीजंस वाइज कुछ इन्फॉर्मेशन दी, जरा ध्यान से समझिएगा। उन लोगों ने बताया कि एनसीआर रीजंस का चार फेजों में परीक्षा होगी, एनएस रीजन का चार फेजों में परीक्षा होगी और एनईएस रीजंस का एक फेज में परीक्षा होगी और बाकी जितने भी रीजंस हैं उन सभी का परीक्षा दो फेजों में कंडक्ट कराया जाएगा।
दोस्तों इसकी परीक्षा के डेट के बारे में भी कुछ इन्फॉर्मेशन दी। दोस्तों उन लोगों ने बहुत ही साफ तरीके से ये बात बताई कि 10 मई के बाद इसका एग्जाम शेड्यूल बनाया जा रहा है कि कौन कौन से डेट को होगा, पूरी हेडक्वार्टर इसका डिसीजन ले रहा है। और जैसा कि फेज वाइज हमने आप सभी को अभी बताया कि कौन कितनी कितने फेजों में परीक्षा होना पूरी रूप से संभावित है। और दोस्तों मैंने आप सभी के रिगार्डिंग ये भी इंफॉर्मेशन पूछने की पूरी कोशिश की, क्या इसके पदों की संख्या में बढ़ोतरी होगा क्या दोस्तों, यानी चार सौ उनतीस इसमें पोस्ट है, क्या चार सौ उनतीस पदों को बढ़ाया जाएगा क्या, क्योंकि साल 2019 में इसकी भर्ती आई थी। दोस्तों उन लोगों के द्वारा यही बताई गई कि इसके रिगार्डिंग कोई ऐसी इंफॉर्मेशन अभी तक नहीं है कि चार सौ उनतीस पदों में कोई बढ़ोतरी होगी, लेकिन लेकिन ये टेंटेटिव पद है, इसके पदों की संख्या में बढ़ोतरी हो सकती है। ओवरऑल दोस्तों यही इंफॉर्मेशन मिली है कि मई मंथ में आपकी परीक्षा होगी 10 मई के बाद। इसका कौन कौन से डेट को हो क्वार्टर के द्वारा पूरा डिसीजन लिया जा रहा है कि 10 मई के बाद कौन कौन डेट को कराई जाए इसकी परीक्षा और कब कब कराई जाए। दोस्तों आप लोगों की परीक्षा जोन वाइज दोस्तों इसका अलग अलग सेंटर भी बनाया जाता है, उन सभी लोगों ने पूरा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया है। आपकी परीक्षा को लेकर अब ज़्यादा समय नहीं है, आप लोग यूं मान लीजिए कि आपकी परीक्षा को लेकर केवल 40 से 50 दिन और बचा है। दोस्तों आप लोगों के रिगार्डिंग मैं एक आरटीआई में ये क्लियर किया था कि पहले आपका कांस्टेबल ट्रेड्समैन की परीक्षा होगी, फिर आपकी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट की परीक्षा होगी। तो इसके रिगार्डिंग दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन मिली है कि 10 मई के बाद आपकी परीक्षा होगी, कौन कौन डेट को होगी हेडक्वार्टर पूरा डिसीजन ले रहा है। और दोस्तों कुछ आउटलाइन ये भी इन्फॉर्मेशन हमें मिल चुकी है, कौन जोन का कितने फेजों में परीक्षा होगी, इसका भी दोस्तों कुछ इन्फॉर्मेशन उन लोगों ने हमें प्रोवाइड किया था, जो आप सभी को अभी मैंने बताया। दोस्तों आप लोगों से यही मैं कहूँगा कि आप लोगों के रिगार्डिंग ज़्यादा दिन अब नहीं बचा है, 40 से 50 दिन आप लोगों के सामने बचा है। आप लोग खूब प्रिपरेशंस कीजिए, क्योंकि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट बहुत ही अच्छी पद है दोस्तों सीआईएसएफ में, बिल्कुल ऑफिशियल वर्क है, आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आप लोगों का जॉब लग जाएगा। तो दोस्तों मैं आप सभी को केवल जानकारियाँ ही ऑथेंटिक प्रोवाइड करता हूँ आप लोगों के रिगार्डिंग। दोस्तों मैं आप सभी को कभी नहीं कहता कि मेरा ये पीडीएफ ले लीजिए, आप सभी को कभी नहीं कहता कि मेरा पीडीएफ बैच ज्वाइन कर लीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे दोस्तों आप सभी को हर एक इन्फॉर्मेशन मिल पाए। दोस्तों इसके टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड यहीं पर इन्फॉर्मेशन एक प्रोवाइड मैं कर देना चाहता हूं। एग्जाम के ढाई मंथ बाद इसका टाइपिंग टेस्ट होगा। दोस्तों इसकी परीक्षा में आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा नंबर किस प्रकार लाओ, इसकी स्ट्रेटेजी के बारे में यदि आप जानना चाहते हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिएगा। दोस्तों ये भी बता दीजिएगा कि आप लोग किस राज्य से बिलोंग करते हो और कौन से जोन से आप लोग, कौन से सेक्टर से आप लोग अपनी फॉर्म को अप्लाई किए हो। दोस्तों इसके रिगार्डिंग कौन कौन से बुक्स इंपॉर्टेंट है आप लोग इन्फॉर्मेशन चाहते हो तब पर भी बताइएगा। साथ के साथ दोस्तों इसके टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड कोई डाउट हो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिएगा। एक वीडियो में मैं आप सभी को टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा बहुत जल्द। दोस्तों उन लोगों के द्वारा ये भी बताया गया कि 10 मई के बाद इसकी परीक्षा लगभग निर्धारित की जा रही है कि आयोजित कराई जाए। पूरी दोस्तों निर्धारित जैसे ही हो जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट पर, और इसके अंतर्गत जितने भी सीआईएसएफ के ट्रेनिंग सेंटर है वहां पर पूरी इन्फॉर्मेशन भेज दी जाएगी। आप लोगों को वेट करना है केवल।
दोस्तों आप सभी को यहीं पर मैं बता दूं, जैसे ही इसका एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा उसके बाद इसका टाइपिंग टेस्ट होगा। दोस्तों काफ़ी लोगों का लगातार डाउट रहता है कि इसका टाइपिंग टेस्ट हार्ड होता है क्या, इसके टाइपिंग टेस्ट में कितना समय मिलेगा। दोस्तों फाइनली मैं यही आप सभी को बताना चाहता हूँ, परीक्षा हो जाने के बाद आंसर की दो दिन बाद ही आ जाएगा और आप सभी को पता चल जाएगा कि आप इस परीक्षा को क्रैक कर रहे हैं कि नहीं, आपका अच्छा नंबर है कि नहीं। दोस्तों तत्पश्चात आप लोग अपनी प्रिपरेशन टाइपिंग टेस्ट की कर सकते हैं। टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड दोस्तों हर एक इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को प्रोवाइड कर रखा हूं। तीन मंथ तो लग ही जाएगा क्योंकि इसका आंसर की आएगा, फिर रिजल्ट आएगा, फिर टाइपिंग टेस्ट का निर्धारित किया जाएगा डेट, फिर उसके बाद दोस्तों आपकी कराई जाएगी टाइपिंग टेस्ट। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। ढाई से तीन मंथ दोस्तों मिनिमम इसमें मिलेगा ही। दोस्तों ट्रेनिंग सेंटर के स्टाफ के लोगों ने जो भी बताया उसके बाद अगर बात किया जाए दोस्तों आप लोगों के पास 40 से 50 दिन और है, आप लोग खूब प्रिपरेशंस कीजिए। इसके रिगार्डिंग दोस्तों कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी हम आप सभी को इन्फॉर्म कर देंगे। हमने दोस्तों आप सभी से ये बात पहले ही बताई थी कि पहले मैं आरटीआई लगाऊंगा फिर हेडक्वार्टर जाऊंगा। दोस्तों हमने आप सभी के लिए लगातार जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया है बिल्कुल ऑथेंटिक ही प्रोवाइड किया है और आप लोगों को कोई दोस्तों यहाँ पर अनऑफिशियल न्यूज़ नहीं दिया जाता। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों किसी अन्य वीडियो में मैं आप सभी को स्टेप बाय स्टेप पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा कि टाइपिंग टेस्ट किस प्रकार का होता है, साथ के साथ दोस्तों इसकी प्लानिंग किस प्रकार आपको करनी चाहिए, दोस्तों इस परीक्षा में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने के लिए क्या स्ट्रेटेजी आपकी होनी चाहिए, इसमें दोस्तों बेस्ट बुक क्या है, पूरी इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग हम आप सभी को एक वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों इसके रिगार्डिंग अभी भी कोई डाउट हो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा। तो आप लोगों के रिगार्डिंग हर एक इन्फॉर्मेशन हमेशा दोस्तों ऑथेंटिक की जानकारी प्रोवाइड की जाती है, तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे। Thank you, thank you so much.